Hey guys, this is me Saurabh So guys, आज की वीडियो के अंदर guys मैं review करने वाला हूँ एक बहुत ही affordable और international product को Guys, आज मैं review करने वाला हूँ MyProtein का Impact Wave Protein Isolate But guys, वीडियो में आगे पढ़ने से पहले I hope कि आपने channel subscribe कर लिया होगा अगर आपने अभी तक channel subscribe नहीं कर रहा है तो guys आपके स्क्रीन के नीचे एक बटन होगा जिस पर लिखाओ का subscribe आप उस पर क्लिक करके मेरा channel subscribe कर सकते हो And guys, अगर आपको मेरे से एक affordable rate में personal training लेनी हो तो आप मुझे reach कर सकते हो Soarawhats personal training at the rate gmail.com पे Guys, सबसे पहले बात करते हैं pricing की तो guys, जहाँ पर बात आती है pricing की और value की तो काफी अच्छी value आपको provide होती है Maya protein का प्रोटीन खरीदने से Guys, अगर आप एक international product खरीदना चाहते हो तो guys, मैं आपको suggest करूँगा Maya protein को choose करो Guys, इसकी price काफी affordable है इसका 1 kg का wave protein आपको पढ़ते है around 2000 रुपीज से लेकर 2500 रुपीज तक जो की as compared to other products like optimum nutrition and muscle tech काफी affordable है और guys, मैं आपको एक चीज और suggest करूँगा Guys, कभी भी कोई भी international product खरीदते हो तो हमेशे एक चीज ध्यान में रखे करो उसकी custom duties आपको pay करने ही पढ़ेंगी क्योंकि government उनके ओपर taxes लगाती है तो आपको pay करने पढ़ेंगे तो guys, इसलिए आप क्या कर सकते हो कभी भी international product खरीदते हो जैसे कि my protein का protein खरीदते हो तो आप क्या कर सकते हो एक kg के बजाए 5 kg के boxes खरीद सकते हो उसको एक या दो 5 kg के boxes खरीद सकते हो जिससे custom duties कम से कम लगे और वो जो protein है आपका stock हो जाए आपके पास और आप उसको काफी time तक use कर पाओ इससे आप काफी सारे पैसे बचा सकते हो अब बात करते है guys कि इस way protein को धंग से काम करने के लिए क्या के conditions आपको follow करनी पड़ेंगी तो guys ऐसी तीन condition से अगर आप चाहते हो वे impact isolate धंग से work कर पाए तो guys सबसे पहली condition है deficit guys अगर आप deficit में नहीं रहोगे तो guys यह protein धंग से काम नहीं कर पाएगा guys क्योंकि यह protein fat में कम है carbohydrate में कम है तो बस यह उनको ही लेना है जो की fat loss process में है क्योंकि guys यह आपको carb content भी कम प्रोवैड करेगा fat content भी कम प्रोवैड करेगा तो guys सबसे पहली condition जो आपको follow करनी है वो है कि आपको deficit में रहना है guys दूसरी condition जो आपको follow करनी है guys वो है कि आपको अपना carb content भी कम करने है guys आप एक ऐसा product खरीद रहो एक ऐसा प्रोटीन खरीद रहे हो जो की काप में डिक्रीज है, जो की काप में कम है, तो guys it's obvious, कि आपको अपनी डाइट से भी काप को हटाना पड़ेगा, तब ही ये धंग से प्रोटीन काम कर पाएगा, तब ही आपको सारे अच्छे रिजल्ट्स मिल पाएंगे, गैस, third condition जो आपको follow करनी है, अगर आप चाहते हो, ये वेप रोटीन आपके लिए धंग से काम करें, वो है कि आपकी intensity, अब guys आप कैसे intensity increase करोगे, जब की आप carb content कम consume कर रहे हो, fat कम consume कर रहे हो, तो आप guys क्या कर सकते हो, मान लो कि आप 10 kg का dumbbell lift कर पाते हो, fat loss process में, तो guys आप क्या कर सकते हो, आप proper form के साथ उसको लगा सकते हो, साथ के साथ उस weight को control करो, कोशिश करो कि आप उसको hold कर पाओ, isometric contraction, extension, contraction, सारी form use करो, और कोशिश करो कि आपके muscle हमेशा engage रहे, इससे क्या होगा, आपकी intensity increase हो कि साथ के muscles को engage कर पाओगे, जिससे आपकी जो intensity है, और जिससे जो आपका workout है, वो भी enhance होगा, जिससे बाद में अगर आप post workout में एक protein consume करोगे, आपके muscle जल से जल उनको absorb कर पाएंगे, तो guys इसलिए अगर आप से fat loss process के तो ज़्यादा weight lift नहीं होता, तो आप guys क्या कर सकते हो, अपने weight protein, जिससे आपको सारे amino acids मिल पाएंगे, चाहे essential हो, चाहे conditionally essential हो, जिससे आपके muscles repair हो पाएंगे, और guys दूसरा है emulsifying agent, guys emulsifying agent का simple समय नहीं होता है, कि जो आपका weight protein है, वो कोई सी भी drink में, चाहे water हो, चाहे milk हो, उसमें असाने से dissolve हो पाए, तो guys अगर आप unflavored version choose करते हो, तो ये दो चीज़े आपको मिलती है, और अगर आपको इस flavor version choose करते हो, तो उसके अदर add होगा cocoa powder, या फिर sugar, ऐसी सी चीज़े add होगी, but guys मैं आपको suggest करूँगा, अगर आप चाहते हो, कि fat loss process में ये protein अच्छे तरह काम करे, तो guys आपको unflavored version choose करना चाहिए, तो guys अब बात क कि protein से भी काफी अच्छी दी गई है, lab door ने इसको काफी अच्छी rating provide करी है, तो rating के बारे में आपको सोचने की जरूत नहीं है, उसमें एक protein काफी अच्छा score करता है, guys last में discuss करते हैं, ये protein आपको खरीदना कहां से है, और ये protein आपको consume कैसे करना है, तो guys ये protein आप consume कर सकते ह पोस्ट वकॉट में ठंडे पाने के साथ और आपको ये protein खरीद सकते हो, किसी भी international साइट से, कोशिश करो कि my protein की international साइट से इसको खरीदो, क्योंकि guys वहां से ही chances है कि आपको सारा original supplement मिल पाएगा, अगर आप इसको कई Indian साइट से खरीदते हो, तो guys हो सकता है कि product की expiry date नि मगर impact way isolate protein नहीं है, तो आपको कोशिश करनी है कि हमेशा जब भी protein खरीदना है, तो आपको देखना है कि impact way isolate हो, ना कि impact way हो, तो guys इसलिए ये protein आप खरीच सकते हो directly my protein के site से, तो guys ये पूरी वीडियो थी my protein के impact way isolate protein के review के बारे में, I hope guys कि आज की वीडियो आपको पसंद योगी and guys see you in the next video and best of luck